Everyone, welcome back to our class. आज की हमारी उत्तराखंड की क्लास है और आज की क्लास का टॉपिक है उत्तराखंड सांस्कृतिक तत्व, यानी कि जो भी कल्चरल रिलेटेड हमारी इसमें बातें होंगी उत्तराखंड से रिलेटेड वो सारी इसमें आ गई, जैसे कि चित्रकला हो गई, लोक नृत्य हो गए, फोक डांस, फोक सॉन्ग्स और जो मेले होते हैं उत्तराखंड के सारे मैं आपको शॉर्टकट से बताऊंगी मेले वगैरह। तो आज देखते हैं हम अपनी क्लास में क्या क्या है। तो सबसे पहले बात आती है चित्रकला की कि उत्तराखंड में कौन-कौन से चित्रकला से रिलेटेड चीज़ें कहाँ-कहाँ मिली हैं। तो एक आता है लाखू गुफा, लाखू उड्यार भी बोलते हैं, उत्तराखंड में गुफा को उड्यार भी बोलते हैं। और एक है ल्वेथाप, दोनों ला से शुरू होते हैं और ये दोनों कहाँ हैं, अल्मोड़ा में। अब इन दोनों में जो रिलेटेड चीज़ है कि क्या कॉमन है, यहाँ मानव को नृत्य करते हुए दिखाया गया है और जनरली समूह में यानी कि ग्रुप में नृत्य करते हुए दिखाया गया है दोनों ही जगह। लाखों में कहीं कहीं पे अकेले भी है और ग्रुप में भी है दोनों को। ऊपर से लाखों उड्यार में पशु भी है, पशु प्लस मानव दोनों हैं, जबकि ल्वेथाप में केवल आपको मानव नृत्य दिखेगा हाथों में हाथ डालते हुए और इस तरीके का नृत्य वहाँ पे दिखाया गया, उनको शिकार करते हुए दिखाया गया, यानी कि यहाँ पे पशु हैं उनका शिकार, कुछ आप इन दोनों को चीज़ें कोरिलेट कर सकते हो आपस में कि किस तरीके से उनको दिखाया हुआ है। ये हो गया अल्मोड़ा के। फिर आते हैं चमोली के। चमोली में दो है, गोरखिया गुफा और किमनी गुफा, गोरखिया उडार और किमनी गुफा। उसके अलावा लाखों गुफा का एक क्वेश्चन भी है, UKPSC में बहुत बार पूछा है कि किस नदी के तट पर है ये, सुयाल नदी के। अब देखिए किमनी गुफा और गोरखिया गुफा, तो गोरखिया गुफा है तो यहाँ पे पशुओं का चटकदार रंगों से इसको दिखाया गया है। और किमनी गुफा में शैल चित्र हथियार, मतलब कि जो पत्थर वाले, पत्थर से ऐसे चित्र बने हुए हैं हथियार और पशुओं का। अब क्वेश्चन बनता है रंगों का देखना आपको कि विशेषता रंग, सफ़ेद रंग का प्रयोग कहाँ किया है, किमनी में। तो पूछना है कि किमनी में क्या है, सफ़ेद रंग का प्रयोग। देखिए यहाँ पे आपको दो ही रंग दिख रहे हैं, एक नीला और एक सफ़ेद। सफ़ेद ये हो गया और नीला ये हो गया। तो नीले रंग का प्रयोग कहाँ किया गया है, हुडली गुफा में। हुडली कहाँ है, उत्तरकाशी में। तो नीली हुडली से आपको याद रखना है, नीली हुडली, क्योंकि क्वेश्चन बहुत बारी पूछे जाते हैं कि नीले रंग का प्रयोग किस गुफा में या किस चित्रकला के किस निम्न में से कहाँ प्रयोग किया गया है। तो ये तो आपका हो गया प्राचीन काल। अब उसके बाद आता है मध्यकाल वाली बातें। मध्यकाल या फिर आधुनिक काल, जब, जब इस टाइम पे क्या होता था कि चित्रों के द्वारा ही अपनी बातें की जाती थी, लेकिन यहाँ पे जो बात करने का तरीका था वो अलग हो चुका था। अब देखिए चित्र का था कि जो गढ़वाल शैली मुख्यतः जो उत्तराखंड में प्रसिद्ध थी वो थी चित्रकला की गढ़वाल शैली, ये याद रखना है आपको, गढ़वाल शैली यहाँ पे है। और कब इसका जो हुआ था वो सोलहवीं से उन्नीसवीं सदी के बीच में ये बहुत ज़्यादा उभर के आई थी। अब देखिए, पृथ्वीपति शाह एक राजा था, आपने पहले भी पढ़ा हुआ है पंवार वंश में। सोलह सौ अट्ठावन में उसके दरबार में आया था सुलेमान सिकोह, और ये अपने पीछे दो चित्रकार छोड़ गया था, एक था श्यामदास, दूसरा था हरदास। और इन्हीं के वंशजों ने आगे गढ़वाल में, गढ़वाल की जो गढ़वाल शैली है, चित्रकला शैली, उसको आगे बढ़ाया है। अब जो असली सूत्रपात करता है कि जिसने शुरू की है गढ़वाल शैली, वो कौन था? वो था हरदास का बेटा हीरालाल। अब इसी का बेटा था मंगतराम और फिर था मौलाराम, जो कि सबसे प्रसिद्ध अगर गढ़वाल में चित्रकला के लिए किसी को माना जाता है तो वो है मौलाराम। मौला मौलाराम से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, बट एक क्वेश्चन जो आपको ध्यान रखना वो हीरालाल का भी ध्यान रखना है कि गढ़वाल शैली का सूत्रपात करता कौन था। ठीक है, मौलाराम था, ये बहुत सारे शासकों ने इसे अपने दरबार में रखा था। 1743 से 1833 तक रहा, ऑलमोस्ट 90 इयर्स तक मौलाराम तोमर था, सबसे महान था। उसके जो प्रमुख चित्र हैं ये भी आपको ध्यान रखने हैं। राधा कृष्ण मिलन इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये पूछा जाता है। एक बार इन चित्रों पे नज़र ज़रूर डाल दीजिएगा। पूछा जाता है कि चंद्रमुखी निम्न में से किसका बनाया हुआ चित्र है, मौलाराम और अदर आपको दे दिए जाएंगे। ठीक है, अब प्रमुख पुस्तकें भी हैं जो, ये किसकी हैं? मौलाराम जो था वो चित्रकार के अलावा एक राइटर भी था, लेखक भी था, तो उसने ये पुस्तकें भी लिखी हैं। गणराज वंश काव्य, गढ़ गीता संग्राम, ये नाटक है, मनमंत सागर, ये तीन उसकी पुस्तकें भी हो गई। अब एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि मौलाराम के चित्रों को दुनिया के सामने किसने रखा था? तो ये थे बैरिस्टर मुकंदी लाल। ये आपको ध्यान रखना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनकी एक पुस्तक भी है जिसकी जिस जिसमें इन्होंने मौलाराम के चित्रों के बारे में बताया है। अब यहाँ पे कुछ आर्ट गैलरीज हैं, संग्रहालय है कि कौन सी कहाँ है। मौलाराम की जो है वो है श्रीनगर पौड़ी में। बाकी महारा जो महाराजा नरेंद्र शाह की है तो नरेंद्र से नरेंद्र याद रहेगा, नरेंद्र नगर टिहरी में है। वीरेंद्र शाह संग्रहालय है देहरादून में। बाकी गढ़वाल विश्वविद्यालय का तो आपको समझ में आ जाएगा कि श्रीनगर में है। ये चीज़ें आप, ये आपकी बारी, बाकी सारी आर्ट गैलरीज हो गई। अब मौलाराम के बाद अगर किसी का नाम आता है तो वो है चैतू और माणकू। ये दोनों भी गढ़वाल के प्रसिद्ध चित्रकारों में से एक है। तो जो चैतू ने बनाया था, चैतू की जो चित्रकारी में फेमस है वो है कृष्ण लीलाओं का चित्रण। चैतू ने किया था कृष्ण लीलाओं का चित्रण और इसका जो चित्र फेमस है वो है रुक्मणी हरण।
ये आपको ध्यान रखना है, रुक्मणी हरण किसने बनाया था? चैतू ने। और माणकू का था तो जयदेव गीत गोविंद जो रचना है वो किसने लिखी है, पहले तो ये क्वेश्चन बन गया, वो है जयदेव की द्वारा रचित। उसका चित्रण, उसकी जो आंख मिचौली चित्रण है वो किया था माणकू ने। तो चैतू का आपको ये ध्यान रखना है, रुक्मणी हरण और माणकू का आंख मिचौली। अब पुस्तकें हैं कुछ चित्रकला से रिलेटेड, तो देखिए गढ़वाल पेंटिंग्स, अभी मैंने बताया कि बैरिस्टर मुकुंदीलाल कौन थे, इन्होंने रखा था जो हमारे यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि मौला राम की जो सारी चित्र थे उनको दुनिया के सामने कौन लाया था, बैरिस्टर मुकुंदीलाल। और अपनी किस पुस्तक के थ्रू ये लाए थे, ये थे गढ़वाल पेंटिंग्स। बाकी इन्होंने उन पे, उस पे भी दो, मौला राम पे भी एक बुक लिखी है, सब notes on Maularam, Garhwal school of painting, तीन पुस्तक हो गई हैं आपकी मुकुंदी लाल की। बाकी गढ़वाल चित्रशैली एक सर्वेक्षण, यशवंत सिंह कठौच। अब कठौच से आपको ध्यान रखना है कि कठौच किसका नाम है, यशवंत सिंह। ऐसे ही यहाँ पे उत्तराखंड में बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे उपनाम जो बोलते हैं वो बहुत लोगों को दिए गए हैं, तो उसकी भी एक लिस्ट आपको लास्ट में मिल जाएगी। तो जैसे कि यशवंत सिंह का नाम कई जगह में केवल कठौच लिखा रहता है, तो आपको ध्यान रखना है कठौच नाम किसका है, यशवंत सिंह का। फिर है पहाड़ी चित्रकला, ये लिखी है किशोरी लाल वैद्य ने। अब आता है शिल्पकला। शिल्पकला का मतलब होता है क्राफ्ट से। अब क्राफ्ट भी अलग अलग टाइप की होती है, एक लकड़ी वाली हो गई यानी काष्ठ शिल्प, एक हो गई रेशा एवं कालीन वाली जो हो गई है, मृत्तिका मतलब मिट्टी वाली जो क्राफ्ट बनती है, चमड़े वाली। तो इससे रिलेटेड कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं है। जैसे आपको एक एक क्वेश्चन है कि डिकारे या डिकरा किसको कहा जाता है, तो यहाँ पे जो मिट्टी से निर्मित देवी देवताओं की मूर्तियाँ होती है उनको कहा जाता है डिकरे, डिकरा या फिर डिकारे। तो ये चीज़ें हो गई। चर्म शिल्प में कौन कौन से लोग लगे हुए हैं उत्तराखंड में, बाड़ी या फिर सारकी उनको कहा जाता है। या फिर रेशा जो होता है, रेशम जो होता है वो कहाँ से प्राप्त होता है, भांग के पौधे से। जो मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत थे उन्होंने एक मेले में कहा भी था कि जो उनका जो ऊपर से वेस्ट कोट होता है वो कहाँ से, किसके द्वारा बनाया गया है, भांग के पौधे के द्वारा। अब देखिए लोकगीत और लो, लोक नृत्य। तो लोकगीत फोक जो सॉन्ग्स होते हैं बहुत सारे हैं उत्तराखंड में, कुछ आपने सुने होंगे कुछ आपने नहीं सुने होंगे। देखिए सबसे पहला है झुमेलो गीत, ये है वेदना और प्रेम का प्रतीक। तो क्वेश्चन बनता है झुमेलो गीत निम्न में से किसका प्रतीक है, वेदना और प्रेम का। नारी हृदय की जो वेदना होती है इसको ये दिखाता है। और कब से कब तक आ, ये टाइम होता है गाने का, कुछ कुछ सॉन्ग्स एक स्पेशल ओकेज़न पे ही गाए जाते हैं। तो ये बसंत पंचमी से विषुवत संक्रांति तक झुमेलो गीत गाया जाता है। बासंती गीत, बासंती नाम से ही समझ में आ रहा है बसंत के आगमन पर ये गाया जाता है।
और बहुत जगह होता भी है ये अभी भी कि छोटी छोटी जो किशोरियाँ होती हैं वो फ्यूली के फूल को सबके आंगनों में रखती है और फिर उनको उसके बदले पैसे भी मिलते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं हम, बासंती गीत। अब है बाजूबंद नृत्य गीत। कुछ ये नृत्य टाइप का गीत है, जब नृत्य के समय गाया जाता है। ये गाया जाता है रवाई जौनपुर वाले क्षेत्र में, इसे ही दूणा नृत्य गीत भी कहा जाता है। और ये है एक प्रणय संवाद गीत। खुदेड़ गीत, खुदेड़ गीत कब गाया जाता है? जब लड़की को आती है मायके की याद, तो उस हमारे यहाँ माय याद को बोला जाता है खुद, तो खुद आने पे कौन सा गीत गाया जा रहा है? खुदेड़ गीत। फिर है चौफला गीत। चौफला गीत आपने डांस वगैरह में भी देखा होगा, चौफला करते हैं, तो ये होता है एक प्रेम और मिलन का गीत, जो कि स्त्री पुरुष द्वारा ऐसे गोले में बना के गाया जाता है और नृत्य प्रधान नृत्य प्रधान गीत है, स्त्री पुरुष द्वारा सामूहिक रूप से ये किया जाता है। फिर है कुलाचार या फिर विरुदावली गीत। इसको जो गाया जाता है हमारे गढ़वाल या कुमाऊं में औजी या फिर बद्दी लोग जाति के जो लोग होते हैं, ये कुलाचार या विरुदा विरुदावली गीत गाते हैं। और ये ब्राह्मण ब्राह्मण कास्ट के जो लोग होते हैं उनके घरों में जाते हैं और उनकी लंबी आयु वगैरह की, उनकी सुख समृद्धि की कामना करते हैं और इसके बदले में फिर मतलब उस तरीके से गाया जाता है, उनके घरों में जाके गाया जाता है। फिर है चौमासा गीत। चौमासा गीत गाया जाता है जब बहुत ज़्यादा बारिश बारिश हो रही हो तो अपने जो प्रियतम होते हैं उसकी मिलन की आस में ये गाना गाया जाता है। फिर है चूरा गीत। चूरा गीत क्या है कि भेड़ जो भेड़ वृद्ध भेड़ चरवाहे होते हैं, बूढ़े जो भेड़ चराने वाले होते हैं, उनके द्वारा गाया जाता है चूरा गीत। छोपती गीत, छोपती गीत गाया जाता है आपका फिर से रवाई जौनपुर वाले में, गढ़वाल के रवाई, और ये भी होता है प्रिय मिलन के प्रधान गीत। छपेली गीत गाया जाता है आपका मेला और विवाह उत्सव के टाइम पे। और इसमें क्या होता है, एक हुड़का बजाने वाला होता है जो कि बीच में खड़ा रहता है और वो गाता है और अन्य व्यक्ति डांस कर रहे होते हैं। जागर, जागर तो आप सभी लोगों को पता होगा जनरली। तो इसमें लोक गाथाएं होती हैं जो कि पौराणिक व्यक्तियों और देवताओं पर आधारित होती है। झौड़ा नृत्य एक होता है, ये भी इम्पोर्टेंट है। इसमें भी यही होता है कि एक हुड़की बजाने वाला बीच में होता है और साइड में लोग डांस कर रहे होते हैं। और ये कुमाऊं क्षेत्र में माघ के महीने में समूह नृत्य होता है जो कि स्त्री पुरुष दोनों के द्वारा होता है। गढ़वाल का आपने स्त्री पुरुष वाला देखा, चौफला था, और कुमाऊं का कौन सा हो गया, झौड़ा गीत। ये गीत की बात हो रही है अभी, नृत्य की नहीं, यहाँ पे केवल गीत है। फिर है चांचरी, तो ये भी वैसे ही है, कुमाऊं गढ़वाल दोनों में गा, गाया जाता है और स्त्री पुरुष दोनों के द्वारा, और उत्तरायणी के अवसर पे ये गाया जाता है। फिर है भगनौल, ये भी प्रेम प्रधानता का एक गीत है और स्त्री के मन की कल्पना को ये दर्शाता है। कुमाऊं क्षेत्र में ये फिर से गाया जाता है। पवाड़ा या फिर भड़ों नृत्य, भड़ों का मतलब होता है कि वीर जो लोग होते हैं।
अब पवाड़ा बोला जाता है गढ़वाल में और भड़ो बोला जाता है कुमाऊं में, भड़ो या फिर कटकू बोला जाता है। तो जैसे कि माधव सिंह भंडारी वीर वीर भड़ों को देश, ऐसा हमारे उत्तराखंड वाले, उत्तराखंड के लिए एक गाना भी बना है, तो ये वीर लोगों के लिए कहा कहा जाता है और उन्हीं की याद में ये गाया जाता है। थड़िया गीत होता है एक, ये स्त्रियों द्वारा ऐसे एक दूसरे के ऊपर कंधे में हाथ रख के ऐसे गोले में ये गाया जाता है और लोक नायकों की इसमें गा, गाथाएं होती हैं। फिर आता है बैर गीत, ये भी इम्पॉर्टेंट है। बैर गीत का मतलब क्या होता है, जैसे वाद विवाद टाइप नहीं होती है, प्रतियोगिता होती है, डिबेट्स होती हैं, उसी तरह ये तर्क प्रधान गीत होते हैं। एक वाद में बोल रहा होता है, एक विवाद में बोल रहा होता है और इस तरीके से ये गीत चल रहे होते हैं। अब यहाँ पे तो हमारे सारे हो गए फोक सॉन्ग्स। अब आता है हमारा नाट्य कला या फिल्म। अब पहला क्वेश्चन बनता है उत्तराखंड में फिल्म नीति कब बनी थी? ये बनी थी हमारी 2015 में। अब तीन क्वेश्चन बनते हैं कि उत्तराखंड की प्रथम फिल्म कौन सी थी, गढ़वाल की प्रथम फिल्म कौन सी थी और कुमाऊं की प्रथम फिल्म कौन सी थी। तो देखिए उत्तराखंड और गढ़वाल की प्रथम फिल्म एक ही थी, जो थी जगवाल, क्योंकि ये थी एक गढ़वाली फिल्म और ये बनी थी आपकी उन्नीस सौ तिरासी में। लेकिन राज्य की जो प्रथम वीडियो फिल्म बनी है वो बनी है आपकी समलौण। पर आपको क्वेश्चन ध्यान रखना है केवल जगवाल का, ये बहुत बार पूछा जाता है उत्तराखंड की प्रथम फिल्म कौन सी थी या फिर गढ़वाल की प्रथम फिल्म कौन सी थी। अब इसके जो प्रोड्यूसर थे वो पारेश्वर गौड़ जी थे और नायक भी इसमें पारेश्वर गौड़ और रमेश मैंदोलिया थे और नायिका थी कुसुम बिष्ट, यानी हीरो तो ये थे और एक्ट्रेस जो थी वो थी कुसुम बिष्ट। लेकिन अगर मोस्ट पॉपुलर की बात की जाए कि सबसे फेमस यहाँ की जो फिल्म थी वो कौन सी थी, वो थी घर जमे। घर जमे यहाँ की सबसे ज़्यादा ये थी गढ़वाल में बनी हुई, गढ़वाली एक फिल्म थी गढ़ घर जमे। उस टाइम पे बहुत जगह ज़्यादा सिनेमा हॉल्स में ये टिकी थी, यानी कि दिल्ली का एक संगम सिनेमा हॉल था, वहाँ पे ये 29 हफ्ते तक, 29 वीक्स तक ये मूवी थी वो चली थी। इसमें जो नायक था या एक्टर था वो थे बलराज नेगी और नायिका थी आपकी शांति चतुर्वेदी। अब एक क्वेश्चन ये है कि उत्तराखंड आंदोलन पे कौन सी फिल्म बनी है, तो उत्तराखंड पे आंदोलन पे बनी है तेरी सौ। अब दूसरा एक क्वेश्चन था कि अभी मैंने आपको उत्तराखंड और गढ़वाल की पहली फिल्म बताई जगवाल, जबकि कुमाऊं की पहली फिल्म है मेघा आ। मेघा आपको ध्यान रखना है, मेघा आ। और गढ़वाल विकास परिषद, सॉरी फिल्म विकास परिषद का उत्तराखंड में कब निर्माण हुआ? ये हुआ है 2016 में। पहला म्यूजिक वीडियो जो बना था वो बना था झुम्पा।
सफल निर, संगीत निर्देशक सबको पता है कौन है, नरेंद्र सिंह नेगी जी हैं। अभी इनके रिसेंटली एक गाना भी आया है, बहुत अच्छा इन्होंने अपना म्यूज़िक हमेशा ये देते हैं। कलाश्री अवार्ड प्राप्त गायिका उत्तराखंड की कौन है, उर्मी नेगी। तो ये सारे हो गए आपके फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन। बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। आपको पहले तो तीन मूवीज़ ध्यान रखनी है, जगवाल, घर जवे और मेघा, और एक ये भी है तेरी सौ, जो कि एक क्वेश्चन से रिलेटेड है। अब यहाँ पे है लोक नृत्य। लोक नृत्य से पहले या फोक डांस से पहले हम देखते हैं मेले, क्योंकि कुछ मेले ऐसे हैं जिनका ऊपर आगे जिक्र आएगा कि उस मेले में वो नृत्य होता है। तो पहले हम मेले देख लेते हैं और मेले पे हमारी सारे मेले हैं जो वो है शॉर्ट ट्रिक्स पे बेस्ड हैं। कुछ मेले आपको पता होगा जैसे कुंभ या फिर अर्ध कुंभ है तो वो उत्तराखंड के हरिद्वार में लगता है, ये जनरली सबको पता होता है। लेकिन कुछ जैसे ज़िलों के जो लोकल मेले होते हैं उनके बारे में हमें पता नहीं होता है, जो जिस ज़िले से रिलेटेड होगा उसी के बारे में पता होगा, लेकिन अदर ज़िलों के मेले हमें नहीं पता होते हैं। तो जैसे है यहाँ पे देहरादून के मेले, तो इसका एक फॉर्मूला है चंडी और भद्र झट से नई दून गए। दून से तो आपको समझ में आ गया होगा कि देहरादून के देहरादून के मेलों की यहाँ पे बात हो रही है। तो चंडी देवी मेला सबसे पहला है। जो मेले इंपॉर्टेंट है या जिनसे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं उनके साइड में मैंने उनसे रिलेटेड बातें भी उनकी बताई है। चंडी देवी मेला ये देहरादून का है। भद्रराज मेला देहरादून के मसूरी में लगता है। झंडा मेला ये चैत्र कृष्ण पंचमी यानी कि होली के बाद से ये शुरू हो जाता है और गुरु राम राय की जन्मदिन के अवसर पर ये मनाया शुरू हो जाता है। और इसी दिन क्या था कि गुरु राम राय जी जो थे वो देहरादून भी आए थे। तो आप लोगों ने अगर जो देहरादून से होंगे उन्हें पता होगा कि बहुत बड़ा झंडा जो है वहाँ पे लगाया जाता है। और एक क्वेश्चन है कि इसमें भक्त समूह को क्या कहा जाता है? संगत। ये छोटे छोटे क्वेश्चनों में कई बार ध्यान नहीं जाता है, क्वेश्चन बन जाता है संगत निम्न में से किस किससे संबंधित है, भक्त समूह या फिर अदर चीज़ें दे दी जाएगी। तो आपको ध्यान रखना है कि जो सिख धर्म के भक्त समूह होते हैं उन्हें बोला जाता है संगत। और पंद्रह दिन के लिए ये मेला लगता है और कब से लग रहा है? सोलह सौ निन्यानवे से। इसी दिन इनका जन्मदिन भी हुआ था और ये देहरादून में भी इनका आगमन हुआ था। टपकेश्वर मेला है, शिवरात्रि में देहरादून में लगता है, टपकेश्वर मंदिर भी है वहाँ पे। नुड़ाई मेला ये लगता है जौनसार चक्राता वाले एरिया में और ये श्रावण महीने में लगता है। इसमें क्या होता है, जो भेड़ बकरियों वाले, जो भेड़ बकरी को पालने वाले लोग हैं उनके द्वारा ये मेला लगाया जाता है। अब है उत्तरकाशी के मेले, तो उत्तरकाशी के मेले में है बीमा करके उतर जा। बिस्सू मेला, बी से बिस्सू मेला और माँ से माघ मेला, उत्तर से आपका उत्तरकाशी हो गया। तो बिस्सू मेला लगता है आपका विषुवत संक्रांति के दिन, तो विषुवत से ही बिस्सू बन गया आपका।
और इसी मेले में क्या होता है, धनुष बाण द्वारा युद्ध की जो है प्रैक्टिस की जाती है और इसको बोला जाता है ठोटा खेलना। और इन जो खेलते हैं उसको बोलते हैं हम ठोटोरी। जो लोग उसको खेलते हैं धनुष बाण के के द्वारा युद्ध खेलते हैं उनको बोलते हैं ठोटोरी। माघ मेला लगता है, ये लगता है बाड़ाहाट का थौल, वहाँ पे चौदह जनवरी से ये शुरू हो जाता है, यानी कि मकर संक्रांति के दिन से, और आठ दिन का ये मेला लगता है। अब है पिथौरागढ़ के मेले, जिसमें है पीला नाग जल और थल में। तो पी से आपका आ गया, तो पी से आपका पिथौरागढ़ हो गया, नाग से नागपंचमी, जल जल से जौलजीवी, जौलजीवी का मेला बहुत इंपॉर्टेंट है, और थल से आपका हो गया थल मेला। देखिए जौलजीबी का मेला जो होता है ये काली नदी, पहले भी मैंने आपको बताया, और गौर गौरी नदी के संगम पे लगता है और चौदह से उन्नीस नवंबर नवंबर तक लगता है। और ये जो शुरू हुआ था ये कब हुआ था, उन्नीस सौ चौदह को हुआ था। चौदह से चौदह आप याद रख सकते हैं। थल मेला है ये बालेश्वर के थल मंदिर में लगता है, बैशाखी के दिन लगता है। और जलियांवाला जो हत्याकांड हुआ था ये कब हुआ था ये आपको याद रखना है, मैंने आपको हिस्ट्री की पूरी टाइमलाइन में ये बताया है। और बैसाखी के दिन से ये जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था वो भी बैसाखी के दिन ही हुआ था, तेरह अप्रैल को, उसके बाद से यहाँ पे शुरू हो गया था। अब है चंपावत के जिले, तो चंपा सॉरी चंपावत के मेले, तो चंपावत के मेले हैं बलमा पूर्णागिरी में आ चमके, तो बा से हो गया आपका बगवाल मेला, ला से हो गया आपका लड़ीधुरा मेला, माँ से हो गया आपका मानेश्वर मेला, पूर्णागिरी से पूर्णागिरी मेला और चा चंपा चमके से चंपावत हो गया आपका। तो बगवाल जो मेला है ये इसको बोला जाता है आषाढ़ी कौथिक। और ये मुख्य आकर्षण क्या है इसमें, रक्षाबंधन। रक्षाबंधन भी आपका आषाढ़ में श्रावण मास में मनाया जाता है, लेकिन जो मुख्य आकर्षण है इसका रक्षाबंधन है। लड़ीधुरा मेला ये पमता देवी के मंदिर में मन लगता है। उसके बाद है मानेश्वर मेला। मानेश्वर मेला आपका दुधारू पशुओं के स्वस्थ रहने के लिए, ये विशेषता पशुओं के स्वस्थ रहने की कामना के लिए ये मेला जो है मानेश्वर मेला लगता है। विशेषता जो दुधारू पशुएं होती हैं हमारी गाय भैंस, उनके स्वस्थ रहने के लिए लगता है। पूर्णागिरी मेला ये श्री पूर्णागिरी मंदिर में चैत्र चैत्र और अश्विन, दो नवरात्रे आते हैं हमारे, एक चैत के महीने में और एक अश्विन के महीने में। तो उन नवरात्रियों में पूर्णागिरी का मेला लगता है। और जो पूर्णागिरी मंदिर है ये देवी माँ के जो एक सौ आठ सिद्ध पीठ हैं उनमें से एक है। फिर है नैनीताल के मेले, तो नैनीताल के मेलों में है सीता नाची नैनीताल में। सीता से हो गया आपका सीतावनी मेला, नाची से ना से हो गया पहले नंद सती मेला और ची से आपका हो गया चित्रशिला मेला। इनमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, तो ये केवल आपको मेले ध्यान रखना है। अगर क्वेश्चन आ जाए सीतावनी मेला कहाँ लगता है, कौन से जनपद में लगता है, तो सीता नाची नैनीताल में।
अब आ गया टिहरी के मेले। तो टिहरी का मेला है विकास कूच टिहरी के रण में। विकास से हो गया विकास मेला, कू से हो गया आपका कुसनापुरी मेला, चा से हो गया चंद्रबदनी मेला और टिहरी से तो टिहरी हो गया, रण से हो गया आपका रणभूत कौथिक। कौथिक उत्तराखंड में मेला, मेलों के लिए ही कहा जाता है। अब चंद्रबदनी मेला है बहुत इंपॉर्टेंट, ये है अप्रैल महीने में लगता है। और चंद्रबदनी जो गढ़वाल के चार शक्तिपीठ हैं उनमें से एक है चंद्रबदनी। रणभूत कौथिक ये लगता है कार्तिक माह में, और युद्ध में जो लोग मरे थे उनकी याद में भूत नृत्य इसमें किया जाता है। अब है पौड़ी का गढ़वाल के मेले। तो भुवन दंगल में गिर बैठा ताड़ के पेड़ से, पेड़ से, पेड़ का मतलब यहाँ पे पौड़ी से है। भुवन से हो गया भुवनेश्वरी देवी मेला, दंगल से हो गया आपका दंगल मेला, दंगल से हो गया दंगल मेला। फिर है आपका गिर से गिर मेला या गिंदी कौथिक भी इसको बोलते हैं, गिंदी कौथिक इंपॉर्टेंट है। आ, फिर है बैकुंठ चतुर्दशी मेला और ताड़ से हो गया आपका ताड़केश्वर का कौथिक। अब दंगल मेला ये सतपुली में लगता है, सतपुली मेरा जो होम टाउन है वहाँ पे लगता है और महाशिवरात्रि के दिन लगता है। बचपन से हम इसे देखते आ रहे हैं, अब तो ये थोड़ा कम हो गया, पहले यहाँ बहुत भीड़ रहती थी। गिर मेला इसे बोलते हैं गिंदी का कौथिक, ये इसको पहाड़ी हॉकी भी बोलते हैं। पौड़ी जिले में दो तीन जगह ये लगता है। मुख्यतः जो लगता है ये पौड़ी के डाडा मंडी, डाडा मंडी नामक स्थान में लगता है गिंदी कौथिक। इसमें क्या होता है, एक गेंद होती है और उसमें दो टीम्स होती है और जो टीम उस गेंद को पहले अपने पाले तक ले आए वही विजेता मानी जाती है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है। फिर है बैकुंठ चतुर्दशी का मेला, ये है श्रीनगर का मोस्ट इम्पॉर्टेंट, श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में लगता है और कमलेश्वर मंदिर में लगता है। और संतान प्राप्ति के लिए अगर कोई मेला है तो ये है एक वैकुंठ चतुर्दशी का मेला। इसमें जो होता है, जो दंपति होते हैं जिनकी संतान नहीं प्राप्त हो रही होती है, वो रात भर अपने हाथ में एक दिया लेकर जो कमलेश्वर मंदिर है वहाँ पे परिक्रमा करते हैं। तो गढ़वाल का जो संतान प्राप्ति के लिए मेला है वो है बैकुंठ चतुर्दशी। और कुमाऊं का मैं आपको बताऊंगी गणनाथ मेला, पहले आप ये देख लीजिए। फिर है ताड़केश्वर मेला। अब है चमोली के मेले। तो चमोली के मेले का फॉर्मूला है हमारी चमेली गोरी है, तो हमारी से हो गया हरियाली पूड़ा मेला, चमो चमेली से हो गया चमोली और गौ, गौरी से हो गया आपका गौचर मेला। तो हरियाली पूड़ा जो मेला लगता है ये कर्णप्रयाग के नौटी गांव में लगता है और चैत मास के पहले दिन, चैत मास में ये लगता है। और पहले दिन जो चैत मास का पहला होता, पहला दिन होता है, इस दिन जो विवाहित लड़कियां होती हैं वो अपने मायके जाती हैं। गौचर मेला ये बहुत फेमस मेला है गौचर का।
इसको बोलते हैं गौचर का औद्योगिक एवं विकास मेला। ये शुरू हुआ था 1943 में, यानी स्वतंत्रता प्राप्ति से भी पहले से। और शुरू किसने किया था, ये क्वेश्चन बहुत बार बना है कि गौचर मेला किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था। गढ़वाल का डिप्टी कमिश्नर जो था, तत्कालीन डिप्टी कमिश्नर बर्नेडी, इसके द्वारा। और ये शुरू होता है 14 नवंबर, यानी कि जवाहरलाल नेहरू जी के जन्मदिवस के अवसर पर ये शुरू होता है। फिर है अल्मोड़ा के मेले। तो गणेश नंदा श्रावण के सोमवार आए, आए से आपका हो जाएगा केवल आ से आपका हो जाएगा अल्मोड़ा। गणेश से हो गया गणनाथ मेला, सा से हो गया आपका शालदे, नंदा से हो गया नंदा देवी, नंदा देवी मेला भी बहुत फेमस है। श्रावण से हो गया श्रावणी, सोमवार से हो गया आपका सोमनाथ मेला। तो गणनाथ मेला जैसे गढ़वाल में आपका वैकुंठ चतुर्दशी का है संतान प्राप्ति के लिए, ये भी वैसे ही कार्तिक पूर्णिमा को लगता है और संतान प्राप्ति के लिए ही ये मेला फेमस है, गणनाथ मेला। स्यालदे बिखौती कौथिक जो है वो लगता है आपका द्वारहाट में। अब इसमें होते हैं लोक, लोक नृत्य भी होता है और लोक गीत भी गाया जाता है। भगनौल आपको मैंने पहले बताया था, भगनौल गीत, भगनौल फोक सॉन्ग इसमें गाया जाता है। और लोक नृत्य जो किया जाता है वो झोड़ लोक नृत्य स्यालदे कौथिक में किया जाता है। अब नंदा देवी मेला, जो नंदा देवी मेला है वैसे तो ये गढ़वाल तथा कुमाऊं के अलग अलग क्षेत्रों में लगता है, लेकिन जो मुख्यतः लगता है ये नंदा देवी परिषद में, परिसर जो है अल्मोड़ा का, वहाँ पे ये लगता है। अब है श्रावणी मेला, ये लगता है आपका जागेश्वर धाम में और श्रावण में एक महीने तक लगता है, इसलिए इसको श्रावणी मेला भी कहा जाता है और ये भी संतान प्राप्ति से ही रिलेटेड है। फिर है सोमनाथ मेला। सोमनाथ मेला लगता है रामगंगा के तट पर और ये तीन दिन का मेला लगता है। पहले दिन के मेले को बोलते हैं सल्टिया मेला, दूसरे दिन के मेले को बोलते हैं ठुल कौथिक। गढ़वाल या फिर कुमाऊं के कुछ क्षेत्र में ठुल और नन दो वर्ड हैं। ठुल का मतलब होता है बड़ा और नन का मतलब होता है छोटा। तो पहले दिन लगता है बड़ा मेला तो उसको बोलते हैं ठुल कौथिक, जिसमें होता है पशुओं का क्रय विक्रय। तो क्वेश्चन यहीं से बनता है कि पशुओं के क्रय विक्रय से रिलेटेड कौन सा मेला है, तो वो है सोमनाथ मेला। और दूसरे दिन ठुल कौथिक के मतलब अगले दिन जो लगता है वो लगता है नन कौथिक। तो ये हो गए हमारे सारे मेले कंप्लीट। अब हम देखते हैं फोक डांस या फिर लोक नृत्य जो है हमारे उत्तराखंड के, उनको यहाँ पे हम कवर करते हैं। तो पहला है कि गढ़वाल का ये नृत्य है कि नवविवाहित लड़कियों द्वारा ससुराल में पहली बार आने पर किया जाता है, तो ये है आपका थड़िया नृत्य।
गीत और नृत्य, जो फोक म्यूज़िक है और फोक डांस है, उनमें डिफरेंस आ जाएगा, आपको कई बार ऐसा देखने को मिलेगा। तो आपको गीत अलग देखने हैं और नृत्य अलग देखने हैं। फिर एक है यहाँ पे तलवार और ढाल के साथ युद्ध किया जाता है। ये विशेषता पहले शादी समारोह के टाइम पे भी किया जाता था, अब गढ़वाल में किया जाता है, एक जौनसार वाले सॉरी एक भोटिया जनजाति के लोगों में किया जाता है और एक कुमाऊं में किया जाता है। तो गढ़वाल में इस नृत्य को बोलते हैं सरों नृत्य, जबकि भोटिया बोलते हैं इसको पौना नृत्य। तो पौना से आप याद रख लो कि ऐसे नहीं हो कि अगर कई बारी पौना बोला जाता है हमारे यहाँ बारातियों को, गढ़वाल में पौना, तो अगर क्वेश्चन आए कि पौना नृत्य किससे संबंधित है तो डायरेक्ट पौना देख के बारातियों पर टिक नहीं मारना है। ये जो नृत्य किया जाता है ढोल तलवार के साथ किया जाता है ये नृत्य, और ये भोटिया नृत्य है एक। फिर कुमाऊं में इसको बोलते हैं छोलिया। तो आपको तीनों नाम ध्यान रखने हैं, सरो, पौना और छोलिया नृत्य। फिर है जौनसार में जन्मोत्सव और विवाह के टाइम पे एक जो नृत्य किया जाता है उसे बोलते हैं बुढ़ियात नृत्य। अब एक गोरखा राइफल्स हैं जो कि खुकरी, उनके जो खुकरी है वो उसके साथ खुकरी हथियार के साथ वो डांस करते हैं, उसको खुकरी नृत्य ही कहा जाता है। खुकरी से खुकरी हो गया। अब जौनसार में ही एक दूसरा नृत्य है रमतुल्या वाद्य यंत्र, इनका एक वाद्य यंत्र है रमतुल्या, उसके साथ किया जाता है, इसको बोलते हैं हारुल नृत्य। हारुल तो शब्द ही आपको जौनसार से ही रिलेटेड मिलेगा। फिर है गढ़वाल में स्त्री पुरुषों द्वारा जो है श्रृंगार प्रदान नृत्य है, यानी कि प्रेम भाव इसमें दिखता है, इसको बोलते हैं चौफला नृत्य। फिर है कि मध्य गढ़वाल में सुख समृद्धि हेतु ये है बगडवाल नृत्य। गढ़वाल में ही नवविवाहित स्त्रियों द्वारा मायके की याद में जो नृत्य किया जाता है उसे बोलते हैं झुमेलो नृत्य। और गढ़वाल का ही चांदनी रात में जो नृत्य किया जाता है श्रृंगार नृत्य, उसको बोलते हैं चांचरी, चांदनी से चांचरी। बसंत बसंत के आगमन पर जो नृत्य किया जाता है स्त्री पुरुष द्वारा झोड़ा नृत्य, अभी आपने पीछे देखा था झोड़ा नृत्य कर रहे थे मेले में, तो ये कब किया जाता है? बसंत के आगमन पर। फिर है कि बालक बालिकाओं द्वारा मनोरंजन नृत्य, इसको बोलते हैं घुघुती नृत्य। बचपन में आपने भी खेला होगा घुघुती बसूती, तो ये कौन कर रहा है? बालक बालिकाएं। दिवाली पे जो किया जाता है भैला नृत्य, ये विशेषता जिस एरिया में अभी हम पोस्टेड है वहाँ पे किया जाता है। इसमें कोई भी व्यक्ति या लेडीज़ जेंट्स कोई भी हो सकता है। ये अपने हाथ में एक रस्सी सी होती है जिसमें कि आग लगाई जाती है और उसे ऐसे ऐसे घुमाया जाता है, इसे बोला जाता है भैला नृत्य। ये गढ़वाल का ही एक नृत्य है। फिर है कि अब ये नृत्य हो रहा है गीत गायन के रूप में, जो वैसे ही वाद विवाद के रूप में होता है ये भी, ठीक है, इसको भी क्या बोलते हैं? बैर नृत्य। अब मेलों में जो किया जाने वाला नृत्य होता है उसे बोलते हैं भगनौल नृत्य। भगनौल गीत भी होता है और भगनौल नृत्य भी होता है।
तो आज के उत्तराखंड के हमारे जितने भी कल्चरल टर्म्स थे वो सारे कंप्लीट हो गए हैं। सिलेबस में उत्तराखंड सांस्कृतिक दिया हुआ है, इसलिए आपको इसको पढ़ना है। क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। थर्टी फाइव नंबर का उत्तराखंड है तो बिल्कुल भी इसको स्किप नहीं करना है। सारी चीज़ें आपको टच करके जानी है, कब कौन सी पढ़ी हुई चीज़ कब आ जाए, इसलिए आप लोग पढ़ते रहिए। अभी बहुत समय है, इतना नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, good luck for your exams.